सो गाइस, जब से Realme company India के अंदर आई है और Realme company ने जब अपना पहला फ़ोन लॉन्च किया था Realme 2, तब से हमें Realme के फ़ोन के अंदर एक ऐसी कमी देखने को मिलती थी जो कि Realme वालों ने आज तक सही नहीं की और मैंने काफ़ी बार कंप्लेंट भी किया Realme को ताकि वो उस कमी को सही कर दें। एंड दोस्तों, जिस कमी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है Speed Dial का। जी हाँ दोस्तों, Realme के किसी भी फ़ोन के अंदर आज से पहले Speed Dial का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था, बट फाइनली दोस्तों यहाँ Realme के फ़ोन के अंदर Speed Dial का जो ऑप्शन है अब वो देखने को मिल चुका है। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, मेरे पास ये Realme 3 Pro है एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Realme के फ़ोन्स के अंदर Speed Dial के फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो Hello Guys, मेरा नाम है साजिद सैफ़ी और मेरे चैनल Technical Saifie में मैं आप सभी का तहे दिल से welcome करता हूं। वेल दोस्तों, जैसा कि अभी आप देखें, मेरे पास ये Realme 3 Pro है एंड दोस्तों आपके पास Realme का कोई दूसरा भी फ़ोन हो सकता है, तो आपको सेम टू सेम वही स्टेप फॉलो करने हैं जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप अपने Realme के फ़ोन के अंदर Speed Dial को अगर एनेबल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को लेटेस्ट अपडेट के ऊपर अपडेट करना होगा, क्योंकि दोस्तों जो Speed Dial का ऑप्शन है वो Realme के फ़ोन के अंदर लेटेस्ट अपडेट के बाद ही दिया गया है। तो दोस्तों आप अपने Realme के फ़ोन के अंदर जो भी लेटेस्ट अपडेट आया है पहले आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए एंड उसके बाद दोस्तों आपको एक सिंपल सा स्टेप फॉलो करना है और उसके बाद आप अपने Realme के फोन्स के अंदर Speed Dial को इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको Speed Dial को इनेबल करने के लिए सिंपली आपको अपने फोन के अंदर जो डायलर है उसके अंदर आना है एंड जैसे दोस्तों आप डायलर के अंदर आते हैं तो डायलर के अंदर आने के बाद तो दोस्तों आपको डायलर के अंदर आने के बाद टॉप पे यहाँ टू डॉट देखने को मिलेंगे, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। अब आपको सिंपली करना क्या है, इस पर क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको सेटिंग्स के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड जैसे दोस्तों आप सेटिंग्स के ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो इसके बाद यहाँ आपको टॉप पे Speed Dial का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आपको सिंपली करना क्या है, इस पर क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद अभी आप देखें यहाँ आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसमें कि दोस्तों आप अपने फोन के अंदर 9 Speed Dial सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपके 9 इंपॉर्टेंट जो भी नंबर्स हैं आप उनको Speed Dial पर सेट कर सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं यहाँ पर एक नंबर Speed Dial पर सेट करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपको अपना जो भी नंबर Speed Dial पर सेट करना है सिंपली आपको करना क्या है, उस नंबर को सेलेक्ट करना है। जैसे कि दोस्तों फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ फाइव नंबर पर एक नंबर को सेट करना चाहता हूँ, तो दोस्तों मैं यहाँ फाइव नंबर को जो है सेलेक्ट करता हूं एंड जैसे दोस्तों मैं इसको सेलेक्ट करता हूं तो मेरे कॉन्टैक्ट की जो लिस्ट है वो मेरे सामने आ जाएगी। अब दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, उस नंबर को सेलेक्ट करना है जिसे आप Speed Dial पर सेट करना चाहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए चलिए मैं यहाँ से किसी भी एक नंबर को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें मैंने यहाँ पर एक नंबर सेट कर दिया है और एक नंबर सेट करने के बाद अभी यहाँ पर जो मेरा Speed Dial पर पांच नंबर पर जो नंबर है वो सेट हो चुका है। चलिए दोस्तों फाइनली अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह से इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने फोन के डायलर में आना है और फोन के डायलर में आने के बाद जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि मैंने फाइव नंबर पे एक नंबर को सेट किया है, तो दोस्तों इस नंबर को यूज करने के लिए सिंपली मुझे फाइव नंबर को थोड़ी देर तक प्रेस एंड होल्ड करना है।
और उसके बाद दोस्तों जो मैंने नंबर सेट किया था वो मेरा डायल हो जाएगा, जैसा कि अभी आपने वीडियो के अंदर देखा। चलिए दोस्तों फाइनली अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप स्पीड डायल्स के नंबर को चेंज करना चाहते हैं या फिर इसको हटाना चाहते हैं तो सिंपली आपको फिर से टू डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद सेटिंग्स के अंदर आना है और सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको Speed Dial के ऑप्शन को फिर से सेलेक्ट करना है। और इसके बाद दोस्तों अगर आप इस नंबर को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं या फिर इसको रिप्लेस करना चाहते हैं तो सिंपली आपको करना क्या है, इस पर एक बार टैप करना है और टैप करने के बाद यहाँ आपको इतने सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों पहले ऑप्शन के जरिए आप इस नंबर को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं एंड सेकंड ऑप्शन के जरिए आप यहाँ से इस नंबर को चेंज कर सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं यहाँ से इस नंबर को रिमूव कर देता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें फिलहाल मैंने यहाँ से इस नंबर को रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों इन सभी स्टेप को फॉलो करने के बाद आप काफ़ी ईजिली आप अपने Realme के किसी भी फोन के अंदर Speed Dial के ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। खैर दोस्तों अगर आपके फ़ोन के अंदर अगर अभी Speed Dial का ऑप्शन अभी तक आपको देखने को नहीं मिला है तो अभी आपको थोड़ा बहुत वेट करना है। तो दोस्तों हो सकता है कि आपके Realme के फ़ोन के अंदर Speed Dial आपको देखने को मिल जाए। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, Share कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।